Hello students, कैसे हैं आप लोग? आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं विकास असाइनमेंट का सेक्शन डी का चैप्टर नंबर एट। इसके पहले मैंने सेक्शन डी का चैप्टर नंबर सेवन ऑलरेडी अपलोड करके रख चुका हूँ यूट्यूब पर। अगर आपने नहीं देखा हो तो वहाँ पे जाके आप देख लीजिए। सो आज अपने स्टार्ट करेंगे सेक्शन डी का चैप्टर नंबर एट के जो प्रूव that वाले सम्स है उसके बारे में बात करेंगे। देखो, प्रूव that के सम्स आते हैं थोड़ा तो डर लग ही जाता है, क्योंकि यार सम थोड़े डिफिकल्ट हो जाते हैं, क्योंकि प्रूव that के लिए आपको सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर चाहिए। इसके पहले अपने ट्रायंगल्स के किए थे, बट ये वो जो चैप्टर है इसमें इसमें अपने पैरेललोग्राम के करेंगे। चलो, so that first question read, prove that in parallelogram opposite angle are equal. क्या बताना है आपको? अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ये आपको दे दिया है, आपको प्रूव करना इन पैरेललोग्राम से। चलो तो यार सबसे पहले डायग्राम्स देखो, कभी भी मैं भी आपको प्रूव that आ, आता भी नहीं है तो मैं भी आप अगर इसका डायग्राम ड्रॉ करके जाओ, ए बी सी एंड ये डी, ये आपका डायग्राम। चलो डायग्राम्स क्लियर। अगर डायग्राम्स अच्छे से आपका ड्रॉ हुआ है, गिवन लिखा है, प्रूव लिखा है, राइट, प्रूफ थोड़ा सा प्रूफ थोड़ा सा किया हुआ है, तो मिनिमम चार मार्क में से आपको दो मार्क तो मिल ही सकते हैं यहाँ पे, या तो हाफ वन पॉइंट फाइव तक तो आपको मिल ही जाएगा इजीली, या तो टू तक इजीली मिल जाएगा, करेक्ट। तो इतना तो आप कर कर ही आओ, मतलब ये क्वेश्चंस को आप छोड़ो मत, correct. So that A B C D is a parallelogram. देखो मैं लिख नहीं रहा हूँ, डायरेक्टली लो साइन करके बता रहा हूँ। पैरेललोग्राम विथ ए सी आपका क्या हो जाएगा, डायगोनल्स हो जाएगा। इन पैरेललोग्राम ऑपोजिट साइड्स कैसी होती है पैरेललोग्राम में? पैरेलल होती है। कैसी होती है? पैरेलल होती है। कौन से कौन से आएगी? So A B parallel to C D and दूसरी आएगी A D parallel to B C, ये वाली, करेक्ट। चलो, so since A B parallel to C D, तो A B parallel to C D है एंड ए सी आपका क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्सल हो जाएगा। अगर ए सी आपका ट्रांसवर्सल हो रहा है तो angle B A C is equal to angle D C A, क्या बनेगा? डी सी ए ट्रांसफर मतलब जेड बन रहा है, देखो ये वाला, सो that ये एंगल और ये एंगल आपका क्या बन जाएगा, सेम हो जाएगा। सो that uh, क्या बनेगा, ट्रांसवर्सल एंगल्स। ओके, क्लियर यहां तक का। चलो नेक्स्ट बात करेंगे, अगर may be A D parallel to B C and A C आपका क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्सल, तो इसके लिए भी सेम बनेगा, angle D A C is equal to angle B C A. चलो क्लियर। ये आपको दो पॉइंट्स याद रहे कि किस तरह मैंने ट्रांसवर्सल एंगल को जोड़ा और इसको लिखा इक्वेशन नंबर वन, इसको लिखा इक्वेशन नंबर टू। अभी क्या करेंगे, दोनों को ऐड करते हैं, add equation number one and two. अगर मैं दोनों को ऐड करता हूं तो angle B A C plus angle D A C, ये दोनों का टोटल हुआ, is equal to angle D C A plus angle B C A. Okay clear यहां तक का। चलो तो यार थोड़ा सा देख लो यहाँ पे कि एंगल बी ए सी और एंगल डी ए सी, तो टोटल क्या बनेगा, एंगल बी ए सी बनेगा आपका। ओके एंड चलो यहाँ पे सॉरी बी ए डी बनेगा, सेम यहाँ पे D C A and B C A, तो टोटल क्या बनेगा, एंगल बी सी डी बनेगा। चलो यहां तक का क्लियर। सो that prove हो चुका है क्या कि भाई angle A D C is equal to angle A B C, मतलब ये दोनों आपने इक्वल किए, उससे सिमिलरली मैंने ये दोनों को इक्वल बता दिया है। उसके लिए मुझे फिर से प्रूव that या तो ट्रांसवर्सल या तो फिर और कोई डायगोनल ड्रॉ करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, डायरेक्टली मैं इसे लिख सकता हूँ सिमिलर कि भाई ये दोनों एंगल्स इक्वल है तो ये दोनों भी आपके क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। This sum is clear. Okay चलो नेक्स्ट सम पर चलेंगे। नेक्स्ट सम थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए थोड़ा सा अच्छे से आप चेक करना। Question number two, prove that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other then it is a parallelogram. Again time repeat करो क्वेश्चंस। देखो if the diagonals are quadrilateral bisect कर रहे हैं एक दूसरे को, correct, so then it is a parallelogram. आपको प्रूव करना है, एबीसीडी आपको प्रूव करना है पैरेललोग्राम है। तो चलो पैरेललोग्राम ड्रॉ करो, राइट। ये रहा ए बी सी और डी, उसके ये तो डायगोनल्स है, एक दूसरे को ओ पे क्या कर रहे हैं, एंगल ओ पे क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, करेक्ट। तो चलो लिखो A B C D is a quadrilateral, A B C D is a quadrilateral with A C and B D, with A C and B D are diagonals, diagonals intersect, दे दिया था क्वेश्चन में, एट ओ, दे दिया था इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इंटरसेक्ट कहां पे कर रहा है, एंगल ओ पे। Next, it is given that Diagonals bisect each other, एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, बाइसेक्ट कर रहे हैं each other, so that O A is equal to O C and जितना ओ ए होगा उतना ही ओ सी होगा और जितना ओ बी होगा उतना ही ओ डी होगा। चलो ये वाला पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ। सो that अभी अपने क्या करेंगे, यहाँ पे दो ट्रायंगल्स लेंगे, इन ट्रायंगल ए ओ डी, देखो है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड बट थोड़ा इजी भी है, एंड ट्रायंगल बी ओ सी, दो ट्रायंगल ले लो। तो इसमें से आपको क्या करना है, कॉमन कॉमन चीजें आपको बतानी है, कौन सा कौन सा कॉमन है। तो पहला तो आपने प्रूव कर दिया O A is equal to O C, दूसरा आपने क्या प्रूव करेंगे, O D is equal to O B, वो भी आपने प्रूव कर दिया। तीसरा क्या प्रूव होगा, तो तीसरी चीज ये प्रूव होगी कि भाई angle A O D is equal to angle B O C, correct. क्या लिखेंगे, वर्टिकल ऑपोजिट एंगल। देखो जहां पे जितना भी पता वो लिखते जाओ, correct. So that O A is equal to O C और जितना ओ बी होगा उतना ही ओ डी होगा, और ये दोनों आपके कैसे हो जाएंगे, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। चलो यहां तक का क्लियर हुआ, ओके। सो that कौन सा क्राइटेरिया प्रूव कर रहा है, S A S, S A S criteria prove क्या होगा, triangle A O D is congruent, A O D is congruent triangle B O C, okay. So that angle O A D is equal to angle O C B, right. Similar, similar क्या होगा, triangles A O B is congruent triangle C O D, मतलब ये तो आपने प्रूव कर दिया कि भाई ये दोनों ए ओ डी और बी ओ सी दोनों कॉन्ग्रुएंट है, तो दो ये दोनों अगर कॉन्ग्रुएंट है तो ये दोनों भी आपके कैसे हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, correct. A O B triangles A O B is congruent triangles C O D. तो अगर इस पर लिख भी सकते हैं कि angle A, A B O is equal to A B O is equal to angle C D O. चलो ये वाला भी क्लियर हुआ, कौन सा कौन सा एंगल्स प्रूव हुए, कौन सा कौन सा ट्रायंगल से आपने कॉन्ग्रुएंट से क्या क्या आपने इक्वल बता दिया है। चलो सो अभी सारा थोड़ा लिखने का पार्ट है, lines A B and C D transversal with किससे होगा, बी डी से, with B D. So that angle A B O and angle C D O, A B O and angle C D O transversal हो जाएंगे। सो that कैसे हो गए, alternate angle, alternate angle, so that A B parallel to C D, मतलब A B parallel to C D हो गया। सेम यही चीज अपने फोकस करेंगे, similar A D and B C with transversal, transversal किसके साथ होगा? ए सी के साथ, and angle O A D and angle O C B, O A D and O C B आपके क्या हो जाएंगे? अल्टरनेट एंगल। अगर दोनों अल्टरनेट एंगल होते हैं तो आप यहाँ पे भी लिखोगे B C parallel to A D, right. ये दोनों ट्रांसवर्स होते हैं तो B C parallel to A D. So that अगर दोनों साइड पैरेलल्स होती है, चारों के चारों, मतलब ये दोनों पैरेलल और ये दोनों पैरेलल, सो डायरेक्टली लिख दो A B C D is a parallelogram. Done this sum? Have doubt? नहीं ना? चलो और आगे करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री पर चलेंगे। So question number three, prove that if each pair of opposite sides of a quadrilateral is equal then it is a parallelogram. चलो सबसे पहले तो क्या बोला बताया गया, प्रूव that करना है आपको, each pair opposite side of quadrilateral is equal. तो सेम पैरेललोग्राम है, मतलब डायग्राम तो आपका सेम ही बनेगा आपका यहाँ पे इस तरह का। ओके, ये आपका डायग्राम बना, मेंशन करो A B C and then D, और लिखा क्या है, divide into two congruent triangles. Divide करता है दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में, तो यार डिवाइड कर रहा है मतलब मुझे कहीं ना कहीं इसका मुझे क्या करना पड़ेगा, डायगोनल्स बनाना पड़ेगा। तो मैं डायगोनल्स बना रहा हूँ यहाँ पे। चलो गिवन क्या था, गिवन क्या है, A B C D is a quadrilateral, A B C D is a quadrilateral, so that A B is equal to C D and A D is equal to B C. Prove क्या करना है आपको, प्रूव ये करना है कि A B parallel to C D and A D parallel to B C. Same वहां पे भी प्रूव किया था, यहाँ पे भी आपको वही चीज को अगेन टाइम प्रूव करना है। ओके, प्रूफ स्टार्ट करेंगे। चलो प्रूफ सबसे पहले दिया क्या है, पैरेललोग्राम दिया गया है, A B is equal to C D and A D is equal to B C, वो भी दिया गया है। तो आपने देखो एक लाइन ड्रॉ की है, join A and C, correct. A and C join किए तो दो ट्राइंगल्स आपके पास बन रहे हैं, एक तो triangle A B C and दूसरा ट्राइंगल बन रहा है ए डी सी। एक ए बी सी और दूसरा ट्राइंगल बन रहा है ए डी सी, दो ट्राइंगल बन रहे हैं। तो इसके अंदर कौन सी कौन सी चीजें कॉमन है वो लिख दो। दो तो दे दी गई है, A B is equal to C D and A D is equal to B C. और तीसरी क्या लिखेंगे यार, दो तो बराबर है यहाँ तक का तो कि भाई A B is equal to C D and A C, A D is equal to B C, but यार दोनों ट्राइंगल के बीच में एक साइड कॉमन है, A C, A C is equal to A C common. चलो ये भी क्लियर हुआ आपसे। Okay, so that S S S criteria prove, S S S criteria prove कर रहा है तो लिखो triangle A B C is congruent triangle A B C is congruent triangle क्या बनेगा, ए डी सी, या तो सी डी ए भी लिख दो, सी डी ए लिखो या तो ए डी सी लिखो, दोनों में से कोई भी एक राइट है। चलो, so therefore C P C T, C P C T full form corresponding parts of congruent triangle, angle A C D is equal to angle B A C, angle A C D is equal to angle B A C, मतलब ये एंगल्स उतना एंगल आपका क्या बनेगा, ये वाला एंगल्स आपका बन जाएगा। सेम उसी के फॉर्म पे और आगे लिखेंगे, angle D A C, D A C is equal to angle क्या बनेगा दूसरा, एंगल ए सी बी, मतलब ये एंगल्स और ये एंगल्स आपके क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। चलो यहां तक भी clear. So alternate angles are equal and parallel, right. Alternate angle कैसे हो गए, इक्वल भी हो गए और आपके क्या बनेंगे, पैरेलल भी बनेंगे। तो लिखो A B parallel to C D and A D parallel to B C. अगर दोनों साइड पैरेलल है, so that A B C D is a parallelogram. चलो clear, have any doubt in this sum? देखो ये सम तो थोड़ा सा इजी था। ओके चलो और आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। रीड करो क्वेश्चंस को अच्छे से, दिया क्या गया क्वेश्चन से पहले वो चेक करो, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। Prove that a diagonals of a parallelogram divides into the two congruent triangles. मतलब यहाँ पे आपको दो ट्रायंगल्स प्रूव करने, आगे जिस तरह किया था सेम वही पोजीशन में आपको वही तो उसी तरह से आपको दो ट्रायंगल्स प्रूव करना है, मतलब डायग्राम ही आपका वही का वही बनेगा। चलो ये रहा आपका डायग्राम, राइट। यहाँ पे ड्रॉ करेंगे A B C and D, ये आपका बन जाएगा diagonals. Okay, so that in triangle A B C and triangle, एक ट्रायंगल ए बी सी लिया है और दूसरा ट्रायंगल क्या लिया, ए सी डी, दो ट्रायंगल्स लिए गए। So that the line segment, the line segment A B plus C D are parallel to each other, एक दूसरे से क्या है, पैरेलल है। एंड पैरेलल तो है, तो इसके अलावा एक चीज आपकी बहुत बार आ चुकी है क्या, तो ऐसे आपका क्या बनेगा, parallel to each other and A C is a transversal. चलो ये चीज भी क्लियर हो गई। ए सी आपका क्या हो गया, ट्रांसवर्सल हो गया। अगर ए सी आपका ट्रांसवर्सल होता है तो angle A C B is equal to angle A C B is equal to angle C A D. चलो ये वाला और ये एंगल्स, चलो यहाँ तक का क्लियर हुआ। ओके, then next एक चीज कॉमन है आपका A C is equal to A C and दूसरी चीज क्या बनेगी, angle C A B is equal to angle A C B, right. ये भी आपका क्या हो जाएगा, A C D, sorry A C और ये डी बनेगा, राइट। सो that यहाँ पे कौन सा क्राइटेरिया प्रूव हो रहा है, एंगल साइड एंगल, मतलब A S A criteria prove. So triangle A B C is congruent triangle A C D. Have any doubt in this sums? चलो सम्स थोड़े से हार्ड थे, कॉम्प्लिकेटेड थे, इसलिए थोड़ा सा अपना भी टाइम थोड़ा ज़्यादा जा रहा है सम्स के, बट ये वाला सम बाकी सब कम सब सम के कंपेयर में बहुत ही इजी था, करेक्ट। इजीली अपने ने प्रूव कर दिया कि दोनों ट्रायंगल कैसे कॉन्ग्रुएंट है, किस तरह की है कि भाई दो ट्रायंगल्स ले लिए और उन दोनों के साइड्स को इक्वल बता दिया ट्रांसवर्सल लाइन से, बराबर। चलो नेक्स्ट सम की बात करेंगे, question number five. Read this questions. Prove that in a parallelogram opposite sides are equal. यहाँ पे भी बतानी है कि पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड क्या होती है, इक्वल होती है। मतलब पहले पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लो, फिर बता देता हूँ कौन सी किस तरह बताएगा इसको। ये रहा parallelogram, then A B C और ये डी, ये मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया, मतलब A B is equal to C D बत, A, A B is equal to C D बताना है और A D is equal to B C आपको इक्वल बताना है, करेक्ट। सो that यहाँ पे दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं, In triangle A D C and triangle A B C, बराबर। So that angle D A C, D A C is equal to angle, angle कौन सा बनेगा, D A C is equal to angle A C B, मतलब ये और ये सेम हो गए। लिखेंगे A B parallel to C D. Okay, next A C तो आपकी कॉमन साइड है, A C is equal to A C common, दो चीजें क्लियर। तीसरी चीज, आगे के सम में जिस तरह किया था यही सम में अपने उसी तरह करेंगे, ये दो एंगल्स को इक्वल बताकर। तो angle D C A is equal to angle C A B, यहाँ पे भी सेम लिखेंगे A B parallel to C D. So that कौन सा क्राइटेरिया प्रूव हो रहा है, वहां पे भी सेम क्राइटेरिया था, यहाँ पे भी सेम क्राइटेरिया होगा। Angle side angle criteria of triangle A D C, a triangle A D C is a congruent triangle A B C, right. Congruent triangle बन रहा है, सो लिख दो, अगर कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल बन रहा है तो A B A D is equal to B C and A B is equal to C D by C P C T, right. अगर ये दोनों साइड से इक्वल है तो बाकी की साइडें भी आपकी क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी, क्योंकि सी पी सी टी से आप डायरेक्टली प्रूव करके बता सकते हो कि बाकी की साइड है और बाकी के एंगल्स भी आपके क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। मे बी अगर एक एंगल मांगा होता ये दोनों, तो ये दोनों भी अपने C P C T directly equal बता सकते थे। सो स्टूडेंट्स, आज के लिए यहाँ तक का लेक्चर रखेंगे, बाकी का लेक्चर से चैप्टर नंबर टेन बाकी है जो अपने नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे। सेम यही प्रूव that है, उसमें भी सिक्स प्रूव that है, ओके, और नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे। आज का लेक्चर यहाँ पे फिनिश करते हैं।